सर्वनाम। सर्वनाम अर्थात सबका नाम, जो शब्द सब नामों के स्थान पर प्रयुक्त हो सकते हैं, वही सर्वनाम कहलाते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यान से पढ़िए। कंचन नाश्ता कर रही है। कंचन प्रतिदिन स्कूल जाती है। कक्षा में कंचन राधा के साथ बैठती है। कंचन अपना काम जल्दी कर लेती है। रात को कंचन दस बजे सो जाती है। कंचन की माताजी कंचन को छह बजे उठाती हैं। ऊपर लिखित वाक्यों में कंचन का नाम बार बार आया है। प्रत्येक वाक्य में बार बार वही नाम लिखना या बोलना असुविधाजनक एवं अटपटा लगता है। इसलिए इस गद्यांश को इस प्रकार लिखना चाहिए। कंचन नाश्ता कर रही है। वह प्रतिदिन स्कूल जाती है। कक्षा में वह राधा के साथ बैठती है। वह अपना काम जल्दी कर लेती है। रात को वह दस बजे सो जाती है। उसकी माताजी उसे छह बजे उठाती हैं। कंचन संज्ञा शब्द है। उसके नाम के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया गया है, वे सर्वनाम कहलाते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। मैं, तुम, वह, वे, यह, ये, हमें, उसे, कौन, कोई, कुछ, अपना आदि सर्वनाम हैं। सर्वनाम शब्द के प्रयोग से भाषा का प्रवाह और सौंदर्य बढ़ जाता है। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के निम्नलिखित छह भेद हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम शब्द बोलने वाले, सुनने वाले अथवा जिसके बारे में कुछ कहा जाए उसका बोध कराते हैं, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, तुम, वह आदि। मैं प्रतिदिन स्नान करता हूँ, तुम प्रतिदिन व्यायाम करो, वह प्रतिदिन विद्यालय जाता है। पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं। उत्तम पुरुष, बोलने वाला या लिखने वाला व्यक्ति अपने लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग करता है उन्हें उत्तम पुरुष सर्वनाम कहते हैं, जैसे मैं, मुझे, हम, हमें, हमको आदि।
मध्यम पुरुष, बोलने वाला या लिखने वाला जिस व्यक्ति को संबोधित करके कुछ कहे या लिखे, उसके नाम के बदले प्रयुक्त किए जाने वाले सर्वनाम शब्द मध्यम पुरुष सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे तू, तुम, तुमको, तुम्हें, तुम, लोग, आप, आप लोग, आपको आदि। अन्य पुरुष, बोलने वाला या लिखने वाला जब किसी अन्य व्यक्ति के बारे में बात करे या लिखे, उसके नाम के बदले में प्रयुक्त किए जाने वाले सर्वनाम शब्द अन्य पुरुष सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे वह, वे, उसे, उन्हें, उन्होंने, उसने आदि। ध्यान देने योग्य बातें। तुम, तुम लोग का प्रयोग सामान्य व्यवहार में किया जाता है। तू का प्रयोग निरादर व्यक्त करने के लिए या आत्मीयता दर्शाने के लिए किया जाता है। उच्च पदासीन अपने कनिष्ठ के लिए, अधिक आयु के लोग अपने से कम आयु वालों के लिए तू शब्द का प्रयोग करते हैं। आप का प्रयोग आदर व्यक्त करने के लिए होता है। निश्चयवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम किसी व्यक्ति अथवा वस्तु की ओर निश्चय पूर्वक संकेत करे, वे निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे यह, ये, वह, वे आदि। निश्चयवाचक सर्वनाम को संकेतवाचक सर्वनाम भी कहते हैं। वह जा रहा है, यह मेरा घर है, वे घूमने गए हैं। अनिश्चयवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनाम से किसी निश्चित प्राणी, वस्तु या पदार्थ का बोध ना हो, उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कोई, कुछ, किसी आदि। दूध में कुछ गिर गया है, शायद बाहर कोई है, किसी का बैग गिर गया है। संबंधवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम किसी उपवाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम से अन्य सर्वनाम का संबंध प्रकट करते हैं, उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो, सो, जो, वह, जैसा, वैसा, जिसकी, उसकी, जिसने, उसने आदि। जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो करेगा सो भरेगा, जैसी करनी वैसी भरनी। प्रश्नवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनाम से प्रश्न पूछने का बोध हो उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कौन, क्या, किसे, किसने, कब आदि। बाहर कौन खेल रहा है, तुम क्या लेकर आओगे, यह गिलास किसने तोड़ा है, निजवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम शब्द कर्ता द्वारा स्वयं के लिए प्रयुक्त होते हैं, वे निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे आप, अपने, आप, स्वयं, खुद, आप ही आप, निज आदि। आप हमारे मित्र के पिता है। कवि ने स्वयं कविता सुनाई। मैं खुद ही चला जाऊँगा। ध्यान देने योग्य बातें। सर्वनामों का रूपांतर कारक वचन पुरुष के अनुसार होता है। लिंग भेद के कारण सर्वनाम का रूपांतर नहीं होता। कारक चिन्ह सदैव सर्वनाम के साथ मिलकर जाते हैं, जैसे उसने तुमको। संज्ञाओं के समान सर्वनामों के भी दो वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। सर्वनाम में केवल सात कारक होते हैं, इसमें संबोधन कारक नहीं होता। कारकों की विभक्तियाँ लगने से सर्वनामों के रूप में विकृति आ जाती है। यदि एक ही वाक्य में उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष तीनों का प्रयोग हो तो पहले मध्यम पुरुष, फिर अन्य पुरुष और अंत में उत्तम पुरुष का प्रयोग किया जाना चाहिए, जैसे तुम, वह और मैं मिलकर एक साथ खेलेंगे।